Hello friends, welcome back to my channel Punya Vrat Kathai. आज हम दसवां अध्याय सुनेंगे, जिसे सुनने मात्र से सहस्त्रों गोदान के पुण्य का फल मिलता है। इसमें vikundal ne kundal को narak se mukti दिलाई थी। उसने अपने पुण्य कर्म अपने भाई को दे दिए थे। तो आइए शुरू करते हैं। बोलो गणेश भगवान की जय। महर्षि vishishth ji ने Raja Dilip से कहा कि देवदूत के वचन सुनकर vikundal श्रद्धा से गदगद हो उठे। उसने कहा कि हे विष्णुदूत, आपने मेरी अज्ञानता का अंधकार का नाश कर दिया है। अब कृपया मुझे मेरे बड़े भाई की narak se mukti का उपाय बताइए। विष्णुदूत ने कहा, हे वैश्यवर, यदि तुम अपने आठवें जन्म के तमाम पुण्य अपने बड़े भाई को अर्पण कर दो तो तुम्हारा बड़ा भाई नरक के घोर कष्टों से मुक्ति पा सकता है। vikundal ने कहा, मैं अपने आठवें जन्म के पुण्यों का दान देने के लिए तैयार हूँ। कृपया मुझे मेरे आठवें जन्म का हाल बताइए। विष्णुदूत ने कहा, हे वैश्यवर, मैं तुम्हें तुम्हारे आठवें जन्म का हाल सुनाता हूँ। हे वैश्यवर, आठवें जन्म में तुम एक मत्स्य देश में निवास किया करते थे। तुम ज्ञानी, ध्यान व तपस्वी व अनन्य विष्णु भक्त थे। तुम सदैव magh mass के व्रत तथा स्नान विधि पूर्वक करते थे। उसी प्रदेश में मधुबन में शाकली भी निवास करते थे। उनकी पत्नी रेवती भी सती साध्वी, धार्मिक व पतिव्रता स्त्री थी। रेवती ने नौ पुत्रों को जन्म दिया। ऋषि के पांच पुत्र ध्रुव, शशिबुध, तार तथा ज्योतिष्मान अग्निहोमी थे। वे धार्मिक रूप से गृहस्थ आश्रम में जीवन व्यतीत कर रहे थे। महर्षि के शेष चार पुत्र निर्मोही, जितमाय, ध्यानकाम तथा गुणाती विरक्त तथा पूर्ण सन्यासी थे। उन्होंने काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, वायु, शीत, उष्णता इत्यादि को वश में कर रखा था। एक दिवस मध्यांत काल में चारों योगिन जन तुम्हारे द्वार के निकट से गुजरे। तुमने उन्हें देखा और आग्रहपूर्वक अपने घर ले आए। वे महीना magh mass का था। तुमने अत्यंत श्रद्धापूर्वक इन साधुओं की यथा योग्य सेवा की। चारों ऋषि तुम्हारी भक्ति भावना से अत्यंत प्रसन्न हुए तथा तुम्हें हृदय से आशीर्वाद दिया। विष्णुदूत के अपने आठवें जन्म का वर्णन सुनकर वैश्यपुत्र कृतकृत हो उठा। उसने अपने आठवें जन्म के तमाम संचित पुण्यों का तत्काल अपने ज्येष्ठ भ्राता को अर्पण कर दिए। उसी समय ज्येष्ठ भ्राता को narak se mukti प्राप्त हो गई। उस स्थान पर पुष्पों की वर्षा होने लगी तथा देवदूतों ने अत्यंत प्रेम पूर्वक दोनों भाइयों को स्वर्गारोहण प्रदान किया। अतः हे राजन, जो भी श्रद्धा पूर्वक magh mass के व्रत, pujan तथा महात्म्य का पाठ पाठन करेगा, वह निसंदेह निष्पाप होगा, sahastro godaan के punya phal को प्राप्त करेगा तथा विष्णु लोक को अग्रसर होगा। बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।